नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में Adv Krishna Kumar Tripathi. दोस्तों, एक महत्वपूर्ण वीडियो आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हमारे जो कानून हैं वो अब बदलने वाले हैं, राष्ट्रपति ने साइन कर दिए हैं और उन कानूनों की जगह अब नए कानून लागू होंगे। आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस, इनमें चेंजेस किया गया है। कई लोगों का कहना है कि क्या चेंजेस हुए हैं, तो मैं आपको एक सिंपल सी बात बता दूँ, 19-20 का अंतर है बस, ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। जो कानून पहले थे वही कानून है, फ़र्क सिर्फ इतना है कि धाराएँ बदल गई है। बीच से कई कानून हटा दिए गए हैं जो किसी काम के नहीं होते थे, जिनका कोई यूज़ नहीं था। यही कारण है कि धाराएँ आगे खसक गई हैं और कोई ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं है। कुछ कानूनों में सज़ा कम थी तो सज़ा थोड़ी बढ़ा दी गई है, कुछ कानूनों में जुर्माना कम था तो जुर्माना बढ़ा दिया गया है। मेरे ख्याल से कोई क्रांतिकारी कदम नहीं है, ठीक है। ब्रिटिश लोगों ने जो लॉ बनाए थे उनको ही <laughs> 90% कॉपी किया गया है, ठीक है। तो अगर कोई ये सोच रहा है कि क्रांतिकारी कदम है तो मैं माफ़ी चाहूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई दम वाली बात नहीं है। होना ये चाहिए था कि जो आप लॉ बना रहे हैं वो कुछ इस तरीके से बनाते हैं कि बेकसूर व्यक्ति को, को आसानी से फंसाया ना जा सके और जो गुनहगार है वो आसानी से बच, बच ना सके। अगर ऐसा कानून आप बनाते तो ज़रूर उस कानून को, उस कानून के द्वारा एक मिसाल पैदा की जा सकती थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। और एक महत्वपूर्ण बात ये कि कभी भी भारत के जो पॉलिटिशियन हैं <laughs> इन्होंने कभी ऐसा कोई लॉ बनाया ही नहीं कि बाहरी दुनिया के लोग जो हैं वो उस कानून से कोई प्रेरणा ले सकें, ठीक है। जैसे कि हमारी जो एंशियंट चीज़ें हैं उससे पूरी दुनिया हमसे <laughs> कहीं ना कहीं बहुत कुछ सीखती है, जो हमारी प्राचीन परंपराएँ हैं। कभी यूरोप को वो पसंद आती हैं, अमेरिका को पसंद आती हैं, चाइना हो गया, रशिया हो गया, लेकिन आज़ादी के बाद हमने ऐसा कोई काम नहीं किया कि हमारी चीज़ों को वो पसंद करें। हमने ऐसा कोई लॉ नहीं बनाया, कोई सिस्टम नहीं बनाया कि इसको बाहर के लोग पसंद करें। तो कुल मिलाकर जो चेंजेस किए गए हैं आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस में, उनमें कोई ज़्यादा दम वाली बात नहीं है। कुछ ठीक-ठाक प्रोविजन डाल दिए गए हैं, उनके बेस पर अगर कुछ राहत मिले तो मिले आम आदमी को, वरना कोई ज़्यादा दम वाली बात दोस्तों नहीं है। बात को आगे बढ़ाता हूँ। <laughs> जैसे कि <clears throat> अगर कोई आप अगर मैट्रिमोनियल केसेस की बात करूं या फिर किसी भी क्रिमिनल केसेस की बात करूं, जहां पर आपको ऐसा लगता है कि एक व्यक्ति जो है वो मुझे झूठे आरोप में फंसा सकता है या कोई महिला मुझे झूठे आरोप में फंसा सकती है, कोई महिला मेरे ऊपर बलात्कार का झूठा मुकदमा लगा सकती है, मेरी वाइफ मेरे ऊपर 498 ए या दहेज का झूठा मुकदमा लगा सकती है, या कोई छेड़खानी का मुकदमा लगा सकता है, या किसी भी तरह का ऐसा क्रिमिनल केस जिसमें मात्र बोलने भर से आप पर एफआईआर हो जाए, ऐसा झूठा मुकदमा मेरे ऊपर कोई लगा सकता है। इससे बचने के क्या उपाय हैं? ठीक, कुछ ऐसे कानून भारत में हैं दोस्तों जहां पर कि <clears throat> सिर्फ बोलने मात्र से आप पर एफआईआर दर्ज हो जाए और आपकी गिरफ्तारी भी हो जाए और आपकी जमानत भी ना हो। जैसे कि दहेज कानून, हालांकि दहेज कानून में गिरफ्तारी नहीं होती है लेकिन मुकदमा दर्ज हो जाता है। उसके बाद क्या कहते हैं, बलात्कार का कानून, जिसमें कि सिर्फ बोलने मात्र से आप अंदर हो जाओगे और जमानत में भी काफ़ी दिक्कत आएगी। <coughs> छेड़खानी के कानून, यौन शोषण के कानून और एट्रोसिटी एक्ट के कानून, ठीक है, ये वो कानून है जहां पर आप पर सिर्फ कोई एक आरोप लगा दे और आपकी गिरफ्तारी हो जाएगी, आपकी जमानत भी नहीं होगी। ठीक है, तो सवाल ये है कि इससे बचने के क्या उपाय हैं। अगर कहीं से मुझे खबर मिल जाए कि मेरे ऊपर ऐसा मुकदमा लगाने की प्लानिंग चल रही है तो मुझे क्या करना चाहिए? तो दोस्तों आज एक चीज़ बता देता हूँ, अगर लाइफ में आपके साथ ऐसा कुछ घट रहा है या घटने की संभावना है तो मेरे ख्याल से <laughs> मेरा ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा और साथ में ये भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी को बचाने में भी काम आएगा। अगर कभी भी कोई किसी झूठे प्रकरण में आपको फंसाने की धमकी देता है तो सिंपल सा एक काम कीजिए, सबसे पहले तो उसके खिलाफ आपके थाना क्षेत्र में या फिर जहां से वो व्यक्ति आपको फंसाने की धमकी दे रहा है या दे रही है, वहां से आप एक वहां पर एक शिकायत, लिखित शिकायत पुलिस को दें। ठीक है, उसमें सारे फैक्ट आप लिख दें। आप वो शिकायत नहीं बना सकते सही तरीके से तो किसी वकील से बनवाएं, लेकिन वो शिकायत बड़ी तगड़ी बननी चाहिए। वो शिकायत पुलिस को देकर आए, अपने थाने पर देकर आए। अगर पुलिस वो शिकायत नहीं लेती है, बाई पोस्ट आप वो शिकायत पुलिस को भेजें, पोस्ट ऑफिस की रसीद संभाल के रखें और तीन चार दिन बाद उस शिकायत की कॉपी पुलिस के किसी बड़े अधिकारी को भी देकर आ जाए उसके ऑफिस में। सीएसपी हो गया, डीएसपी हो गया, एसपी हो गया, आईजी हो गया, डीआईजी हो गया, या फिर जहां कमिश्नर रूल लागू वहां पर कोई डिप्टी कमिश्नर हो गया, ठीक है, एडिशनल कमिश्नर हो गया, एसीपी असिस्टेंट कमिश्नर हो गया, वहां पर जरूर देकर आए। ये काम फटाफट कर लें। इसके बाद आप जिला कोर्ट के अंदर जो आपके यहाँ के कोर्ट लगती है, वहाँ पर धारा एक सौ छप्पन तीन और धारा 200 सीआरपीसी, अब जो नया कानून आएगा उसमें इन धाराओं में चेंज हो चुका है, ठीक है। हालाँकि उसमें एक चार्ट बना हुआ है कि पहले जो धारा ये थी अब वो कौन सी धारा में गिनी जाएगी, इसका पूरा चार्ट भी बना हुआ किताबों में आ रहा है, तो टेंशन वाली बात नहीं है। फिलहाल तुम पुरानी धाराओं के हिसाब से ही बात करेंगे। तो सेक्शन एक सौ छप्पन तीन और सेक्शन 200 के तहत फटाफट कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल करें और उसमें उस व्यक्ति पर जिसने आप पर झूठा आरोप लगाकर आपकी ज़िंदगी बर्बाद करने की धमकी दी है, उस पर आईपीसी की धारा 506 के तहत मुकदमा दर्ज करने की अपील जज से करें कि सर इसने मुझे इस तरह के प्रकरण में फंसाने की धमकी दी है और मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने की धमकी दी है, इसलिए इस पर धारा 506 का मुकदमा दर्ज किया जाए। अब जज मुकदमा दर्ज करता है या नहीं करता है उससे हमें कोई टेंशन नहीं है, उससे हमें कोई टेंशन नहीं है। अगर दर्ज कर लेता तो बहुत अच्छी बात है, वो नहीं करता तब भी वो कुछ ऑर्डर लिखेगा, उसकी सर्टिफाइड कॉपी निकलवा के अपने पास रखें, ठीक है, ताकि कल को अगर वो मुकदमा लगाए तो वो कॉपी हम दिखा सकते हैं कि मैं, मैं, मुझे इस पे डाउट था इसलिए मैं कोर्ट की शरण में पहले ही चला गया था और कोर्ट ने ये, मैं कोर्ट में गया था, इसका ही प्रमाण है। <laughs> दूसरी बात, एक सौ छप्पन तीन अगर आप अड़ जाएँगे या एविडेंस वगैरह देंगे तो सीधी सी बात है एक सौ छप्पन तीन के तहत कोर्ट FIR के आदेश कर देगी। अगर नहीं भी करती है, इसको एक सौ छप्पन तीन खारिज करती है तो उसको आप सेशन कोर्ट हाई कोर्ट तक खींच दीजिए। अगर आप ये नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, धारा 200 के तहत कोर्ट में बयान दर्ज करवाइए, केस को आगे बढ़ाइए। कुल मिलाकर <laughs> इससे आपके ऊपर अगर कोई झूठा मुकदमा लगने वाला है या लग स, या मान लीजिए कि FIR दर्ज हो गई है लेकिन उसके पहले ही आपने जो हमने आपको बताया वो कर देते हैं तो पूरा केस आपका स्ट्रांग बन जाएगा। फिर सामने वाला कितने भी गंभीर आरोप आप पे क्यों ना लगा दे, आप मुकदमा जीत जाएँगे और आपकी जमानत भी हाथों हाथ होने की बहुत ज़्यादा संभावना होगी, ठीक है। धारा 506 का मतलब ये है कि कोई आप पर आपको धमकी दे, किसी तरह किसी भी तरह की ऐसी धमकी जिससे आपकी ज़िंदगी या आपकी रेपुटेशन खतरे में आ सकती है कि देखो जान से मार दूंगा, तेरे ऊपर मुकदमा लगा दूंगा, तू बर्बाद हो जाएगा, ऐसा कुछ भी <coughs> ऐसी किसी भी तरह की धमकी अगर कोई व्यक्ति देता है तो इसको धारा 506 के तहत गंभीर अपराध माना जाता है <coughs> और अगर आपके साथ ऐसा कुछ भी घटने की संभावना है तो आप तुरंत पुलिस में शिकायत दें। पुलिस कोई कार्रवाई करती नहीं, हम जानते हैं, लेकिन शिकायत देना ज़रूरी है क्योंकि जो प्रोविज़न है हमको उसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। तो पुलिस को लिखित शिकायत दें, अगर ले ले तो अच्छी बात है, ना ले तो बाई पोस्ट भेजें। फिर कुछ दिनों बाद पुलिस के बड़े अधिकारी को शिकायत दें और इमीडिएटली कोर्ट में प्राइवेट कंप्लेन 156 थ्री विद 200 के तहत फ़ाइल कर दें। उसके बाद अगर कुछ करता है, करने दो उसको, क्योंकि रोक तो हम सकते नहीं उसको, लेकिन कहीं ना कहीं हमारा केस जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा क्योंकि हम पहले कोर्ट पहुँच चुके हैं। और अगर किस्मत अच्छी रही तो कोर्ट उसके खिलाफ ही FIR के आदेश कर देगी, और अगर कोर्ट FIR के आदेश नहीं भी करती है तब भी आपका ही केस स्ट्रांग रहेगा। तो उम्मीद है हमने एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी है। अगर ऐसा कुछ भी आपके साथ घटित होने की संभावना है तो सतर्क रहें ताकि <coughs> आपकी ज़िंदगी बर्बाद होने से बच सके। तो मेरे ख्याल से जो हमने समझाया है वो आपको दोस्तों समझ में आया होगा। एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि <coughs> आप लोग मुझे कभी भी कॉल नहीं लगा सकते, ठीक है। मैं अक्सर देखता हूँ कि कभी भी कॉल आ जाता है मेरे पास उठ के और बड़ी बहुत हैरानी होती है। फिर लोग बताते हैं कि सर मैं ये बोल रहा हूँ, आपसे इस टाइम पर बात हुई थी फलाना ढेमका। अरे भाई मुझे एक मैसेज डाल डाल दिया करें कि सर मैं आपको कॉल लगा रहा हूँ, लगा सकता हूँ क्या? क्योंकि ये एक बड़ा विचित्र सा है कि कभी भी कॉल लगा देते हैं। कई बार मुझे और मैसेज भी कभी भी नहीं कर, कर देते हैं। कई बार मैं कोर्ट में हूँ, दोपहर में एक बजे, दो बजे, बारह बजे मुझे मैसेज कर रहे हैं सब। अरे इससे क्या होगा भाई, ये भी तो सोचा करें कि मैं भी कभी फ्री रहता हूँ तभी ये काम करें। आप कभी भी कॉल लगा देंगे, कभी भी व्हाट्सएप पर मैसेज कर देंगे तो ये बड़ा वो है। एक मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन लोग क्वेश्चन पूछना शुरू कर देते हैं, ये बड़ी अजीब बात है। मुझे कॉल शाम को ही लगाएँ, और अगर सुबह लगाना है तो सुबह नौ बजे तक कॉल लगा सकते हैं, उसके बाद नहीं, क्योंकि उसके बाद फिर मैं अपने कामों में बिज़ी हो जाता हूँ, ठीक है। तो ये मैं पहले भी ये मैसेज दे चुका हूँ, फिर दे रहा हूँ, थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखें। और अगर हमारे चैनल से में आप नए जुड़े हैं तो इसको <coughs> सब्सक्राइब कर लें और इसके वीडियो भी शेयर करें। जो वीडियो आप देखते हैं कृपया उसमें लाइक का बटन दबा दिया करें।